दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Sunil digital world में। तो दोस्तों आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आपने भी bihar post matric scholarship के लिए अपना फॉर्म फिलअप किया हुआ है तो आप लोगों को फॉर्म को final submit karne ke बाद क्या करना है और क्या नहीं करना है, जिसके रिगार्डिंग कंप्लीट जानकारी बताएंगे। क्योंकि आप में से कुछ स्टूडेंट का कमेंट आ रहा था कि हम अपने फॉर्म को final submit कर दिए हैं, अब हम अपने फॉर्म को final submit karne ke बाद क्या करें, क्या हमें कुछ डॉक्यूमेंट जो है कॉलेज में भी जमा करना होगा, और अगर हमें कॉलेज में कुछ डॉक्यूमेंट जमा करना होगा तो क्या-क्या डॉक्यूमेंट जमा करना होगा, जिसका भी जानकारी बताइए। और अगर हमें नहीं जमा करना होगा तो किस कारण से नहीं जमा करना होगा उसका भी जानकारी बताइए। तो आज के हम इस वीडियो में उसी के रिगार्डिंग बात करेंगे कि अगर आप bihar post matric scholarship के लिए अपना फॉर्म फिलअप किए हुए हैं और आप अपने फॉर्म को final submit कर दिए हैं तो फॉर्म को final submit karne ke बाद क्या करना है। तो पूरी जानकारी समझने के लिए आप इस वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं कीजिएगा, वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो इसे Like Share जरूर कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जो भी इस प्रकार की अपडेट होगी वो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहेगी। तो चलिए बिना देरी के आज के हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर आपने भी bihar post matric scholarship के लिए अभी जो है अपना रजिस्ट्रेशन सिर्फ किए हैं तो आप लोगों को जो सबसे पहला काम है वो करना है, आप लोगों को अपने फॉर्म को final submit करना है। और अगर आप अपने फॉर्म को final submit कर दिए हैं तो फॉर्म को final submit karne ke बाद जो है आप लोगों को अपने एप्लीकेशन का स्टेटस चेक करते रहना है कि आपका जो एप्लीकेशन है वो कहाँ से वेरीफाई हुआ और कहाँ से रिजेक्ट हुआ। और अगर आपका फॉर्म जो है कहीं से रिजेक्ट भी हो जाता है तो उसको आप बड़े ही आसानी से सुधार कर सकते हैं। तो किस प्रकार से आप अपने एप्लीकेशन का स्टेटस चेक करेंगे, जिस टॉपिक पर हम ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जाकर आप उस वीडियो को देख सकते हैं और आप बड़े ही आसानी से आप अपने एप्लीकेशन का स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों दूसरा काम तो आप लोगों को ये करना है कि आप लोगों को अपने एप्लीकेशन का स्टेटस चेक करते रहना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको तीसरा काम ये करना है कि अगर आप अपने फॉर्म को final submit कर दिए हैं तो यहाँ पर जो आपको कुछ डॉक्यूमेंट अपने कॉलेज में जमा करना होगा। तो दोस्तों ये जो डॉक्यूमेंट आप लोगों को जमा करना है आप लोगों को अपने फॉर्म को final submit karne ke बाद करना है। और अब यहाँ पर आप कहेंगे कि डॉक्यूमेंट में हमें क्या-क्या जमा करना होगा तो उसका भी जानकारी समझ लीजिए। तो देखिए bihar post matric scholarship के लिए जब आप रजिस्ट्रेशन किए होंगे तो आपको यूजर आईडी और पासवर्ड मिला होगा और उस यूजर आईडी और पासवर्ड के माध्यम से आप पीएमएस के ऑफिशियल वेबसाइट पर लॉगिन करके आप अपना फॉर्म को final submit किए होंगे। तो final submit karne ke बाद आपको एक रिसीविंग मिला होगा, जिस रिसीविंग को आपको प्रिंट करना है और उस रिसीविंग को प्रिंट करने के बाद आपको अपने कॉलेज में जमा करना है। अब देखिए यहाँ पर आपको रिसीविंग के साथ साथ कुछ और डॉक्यूमेंट भी जमा करना होगा।
चालू हो गया। इसको एक दो मिनट रिकॉर्डिंग।
तो उसका भी जानकारी समझ लीजिए कि रिसीविंग के साथ साथ आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट जमा करना होगा। तो दोस्तों देखिए, आपको रिसीविंग के साथ साथ पहला जो डॉक्यूमेंट होगा वो आपको होगा बोनाफाइड सर्टिफिकेट और फी रिसिप्ट। तो दोस्तों आप अपने फॉर्म को final submit करने से पहले जो आप अपने कॉलेज से बोनाफाइड सर्टिफिकेट और फी रिसिप्ट बनवा कर लाए होंगे, वो बोनाफाइड सर्टिफिकेट और फी रिसिप्ट भी अपने रिसीविंग के साथ साथ जमा करना है। उसके बाद आपको जाति आवासीय और आय प्रमाण पत्र का भी फोटो स्टेट अपने कॉलेज में जमा करना होगा रिसीविंग के साथ साथ। इसके अलावा आपको अपने आधार कार्ड और बैंक पासबुक का भी फोटो स्टेट अपने कॉलेज में जमा करना होगा। उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिला होगा फॉर्म को final submit करते समय लास्ट एग्जाम पासिंग मार्कशीट का। तो लास्ट एग्जाम पासिंग मार्कशीट में जो भी डॉक्यूमेंट आप अपलोड किए होंगे, यानी कि जिस भी क्लास का मार्कशीट आप अपलोड किए होंगे वो भी मार्कशीट आपको जमा करना होगा। यहाँ पर आप सीधा समझिए कि post matric scholarship के फॉर्म को फिलअप करने में जितना भी डॉक्यूमेंट की जरूरत होती है उस सभी डॉक्यूमेंट का फोटो स्टेट आपको अपने कॉलेज में जमा करना होगा। और दोस्तों ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीज है, अगर आप अपने कॉलेज में ये सारा डॉक्यूमेंट जमा नहीं करते हैं तो आपका कॉलेज जो है आपका वेरिफिकेशन नहीं करेगी और जब तक आपका कॉलेज आपका वेरिफिकेशन नहीं करेगी तब तक आप लोगों का जो पैसा है वो आप लोगों के अकाउंट में ट्रांसफर नहीं किया जाएगा। तो दोस्तों इसलिए अगर आप अपने फॉर्म को final submit कर दिए हैं तो जितना भी डॉक्यूमेंट आपको रजिस्ट्रेशन करने से लेकर फॉर्म को final submit करने तक लगा है वो सारा डॉक्यूमेंट आप अपने कॉलेज में जाकर जमा कर दीजिए। उसके बाद जो है आपका वेरिफिकेशन कुछ ही दिन बाद कर दिया जाएगा आपके कॉलेज के द्वारा और जैसे ही आपका कॉलेज आपका वेरिफिकेशन कर देगा उसके कुछ ही दिन बाद आपका सारा डिटेल्स वेरीफाई हो जाएगा और आपका जो पैसा है वो आपके अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस यही एक छोटा सा जानकारी था कि अगर आप bihar post matric scholarship के लिए अपना फॉर्म फिलअप किए हुए हैं और आप अपने फॉर्म को final submit कर दिए हैं तो फॉर्म को final submit करने के बाद आप लोगों को क्या करना है जिसको लेकर कंप्लीट जानकारी बताया हूं। तो उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो काफी ज्यादा पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कीजिएगा और इसी तरह के अपडेट पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर अभी भी आपके मन में किसी भी प्रकार का कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम आपके कमेंट का रिप्लाई देने का पूरी कोशिश करेंगे। तो दोस्तों फिलहाल आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। जय हिंद।